अब डीजेपी मुझे गिरिफ़तार करना चाहती है मेरी सबसे बड़ी संपत्ती मेरी सबसे बड़ी ताकत मेरी इमानदारी है इन्होंने मुझे समन भेजे है मेरे वकीलोंने मुझे बताया है कि ये समन गैर कानूनी है पूछताच के बहाने केजरीवाल को बुलालो और उसे ग्रिफ्तार करलो ताकि मैं लोगसबा चुनाव में प्रिफ्तार ना करपूँ जानलेन अर्विंद केजरीवाल शाकाले निरापोत्ताए मुरेफेला होई केजरीवाले बारी आज शाकाल थेके जल्पना एबर किता होले ग्रेट्तार एर आगे दूबार ईडिए समोनेरी छिन केजरीवाल आपकारी केलें करीते एकादिक आक मोंत्री जेले रोये छे नही म अर्विंद केजरीवाल आपकारी केलें करी निये पाल्टा प्रोष्णों को लें दिल्ली मुखा मुंत्री आर्विंद केजरीवाल कि बोल्लें केजरी आमदे काचिरोये छे शी बगतों बहुत सुने ने शराग घोटाला पिछले दो साल से ये शब्द आपने कई बार सुना होगा दो साल से बीजेपी की सारी एजन्सीज कई रेड मार चुकी हैं कई लोगों को गिरफ्तार कर चुकी हैं लेकिन अभी तक एक भी पैसे का हेरफेर कहीं नहीं मिला कहीं से एक भी पैसा नहीं मिला अगर ब्रिष्टाचार वाकई हुआ है तो इतने करोड़ों रुपए गए कहां क्या सारा पैसा हवा में गायव हो गया सच्चाई ये है कि किसी तरह का कोई ब्रिष्टाचार हुआ ही नहीं अगर होता तो पैसा भी मिलता ऐसे फर्जी केस में आम आदमी पार्टी के कई नेताओं को इन्होंने अभी तक जेल में रखा हुआ है किसी के भी खिलाफ कोई सबूत नहीं है कुछ साबित नहीं हो रहा खुले आम गुंडागर्दी चल रही है किसों को भी पकड़ के जेल में डाल लो अब भी जेपी मुझे गिरफ्तार करना चाहती है मेरी सबसे बड़ी संपत्ती मेरी सबसे बड़ी ताकत मेरी इमानदारी है जूटे आरोप लगा के फर्जी समन भेज के ये मुझे बदनाम करना चाहते है मेरी इमानदारी पे चोट करना चाहते है इन्होंने मुझे समन भेजे हैं मेरे वकीलों ने मुझे बताया है कि ये समन गैर कानूनी है क्यों गैर कानूनी है ये मैंने इनको विस्तार से लिखके भेजाया मैंने बताया है कि उनके समन कैसे गैर कानूनी है लेकिन उनने मेरी एक भी बात का जवाब नहीं दिया इसका मतलब उनके पास मेरी बातों का जवाब नहीं है इसका मतलब वे भी मानते हैं कि उनका नोटिस गैर कानूनी है क्या मुझे एक गैर कानूनी समन का पालन करना चाहिए अगर कानूनी रूप से सही सम्धन आएगा तो मैं पूरा सही उप करूँगा BJP का मकसद जाच करना तो है इनका मकसद तो लोकसभा चुनाव में मुझे प्रचार करने से रोकना है, ठीक लोकसभा चुनाव के पहले हैं मुझे सम्मिन भेजाया, क्यों? इस जांच को चलते दो साल हो गए, अभी ठीक लोग सब चुनाव के पहले मुझे क्यों बुलाया जा रहा है? पहले क्यों नहीं बुलाया? सीबिया ने मिरको आठ महीने पहले बुलाया था, मैं सीबिया में गया था, उनके सारे जवाब भी दिये थे, लेकिन अब ये लोग ठीक लोग सब चुनाव के दो महीने पहले मुझे बुला रहे हैं, तो बीजेपी का मकसद कोई पूछताच करना थोड़ी है, इनका मकसद है पूछताच के बहाने के एजरीवाल को बुला लो, और उसे गिफ्तार कर लो, ताकि मैं लोग सब चुनाव में परचार न कर पहूँ, आज बीजेपी ब्रस्चाचारियों को नहीं पकड रही, बलकि खुले आम E.D. और C.B.I. का इस्तिमाल करके, दूसरी पार्टियों के नेताओं को तोड़ के बीजेपी में शामिल करवानी के काम किया जा रहा है, एक नहीं, तो नहीं, कितने उधारन है, जहां किसी पार्टि के नेता के खिलाफ E.D.I.C.B.I. के मामले चल रहे थे, या उन पे गंभीर आरोप लगे हुए थे, जैसी वो नेता बीजेपी में शामिल हुए, उनके सारे पुराने मामले बंद कर दिये गए, या ठंडे बस्ते में डाल दिये गए, तो जो इनकी पार्टि जॉइन कर लेता है, उसके सारे मामले रफाद अफागर दिये जाते हैं, जो इनकी पार्टि में नहीं जाता, वो जेल जाता है, आज मनीज प्रष्टाचार नहीं किया अगर हमने जर्ण सा भी गलत काम किया होता तो दूसरे ब्रष्टाचारी नेताओं कितरह आज भी हम बीजेपी में शामिल हो चुके तो होते आज तक इस तरह देश के इमानदार नेताओं को जेल में डालके और ब्रष्टाचारीयों को अपनी पा मैं मेरी एक-एक सांस देश के लिए है मेरी खून की एक-एक बुंद देश के लिए है मेरे शरीर का एक-एक कत्रा देश के